ब्रिलियंट्स, अभी हम कर रहे हैं 7th Class के लिए chapter number 5 Lines and Angles। Exercise है ये 5.2 का क्वेश्चन नंबर है ये 6, जो कि लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का और कह लीजिए इस चैप्टर का। हमें गिवन है in the given figure below decide whether L is parallel to M। आपको ये डिसाइड करना है जो नीचे फिगर दे रखी है कि क्या एल एम के पैरेलल है, और आप देख करके ही मत कीजिए ऐसा, देख करके, देखने मात्र से ही मत ये कीजिए कि ये पैरेलल है या नहीं है। ओके, इसे प्रूव कीजिए। तो चलिए करते हैं। कई बार बच्चे कहते हैं सर दिख तो रहा है ये पैरेलल है। <laughs> नहीं, ऐसा नहीं करना। सॉल्यूशन 6, पहली फिगर ये है, ये दो लाइनें दे रखी है एल और एम, ये है एन, ये एंगल दिया हुआ है 126 और ये है 44। अभी आप मुझे ये बताइए कि ये दो ANGLES कौन से हैं, क्या ये कॉरस्पॉन्डिंग ANGLES है, क्या ये ANGLES made on the same side of the transversal है, या फिर ये ऑल्टरनेट इंटीरियर ANGLES है, या वर्टिकल अपोजिट ANGLES है, या लीनियर पेयर है। बताओ जल्दी से, सोचो। N is a transversal. Which intersect L and M at 2 points. तो क्या हो जाएगा, चाहिए ना लिखिए, ये समझाने के लिए लिख दिया मैंने कि इसे नाम दिया मैंने 1 और इसे नाम दिया 2। थोड़ा छोटा लिखेंगे नहीं 244 ना बन जाए, थोड़ा इसके पास में लिख दो। तो एंगल 1 प्लस एंगल 2 कौन सा आ रहा है, 126 प्लस 44। सोचा आपने कि ये कौन से ANGLES है, सोच लीजिए, साथ में देखिए भी। 6 4 10 1 1 2 3 4, 6 4 10 1 1 2 3 3 4 7, 170 डिग्री आ रहा है, है ना।
जो कि 180 डिग्री के बराबर नहीं है। ये बिल्कुल सही कह रहे हो, सोच रहे हो अगर आप ये कि ये angles made on the same side of the transversal को इंटीरियर Angles है तो आप ठीक है, अगर नहीं तो आप अब अच्छे से दिमाग में बिठा लीजिएगा, लर्न कर लीजिए, समझ लीजिए कि ये को interior angles, angles made on the same side of the transversal, because angles made on the same side of the transversal sum of, because sum of angles made on the same side of the transversal is not 180 degree, so L is not parallel to M. That's it. ये आंसर हो जाएगा आपका, और ये आपने प्रूव कर दिया, जस्टिफिकेशन दे दी इसकी, ठीक है। अब सेकंड पार्ट, फिगर बनाइए। वैसे देख के ही पता लग रहा है कि ये पैरेलल नहीं है, ये एल है, ये एम है, ये 75 डिग्री है, लेकिन प्रूव करना पड़ेगा ये 75 डिग्री है। अब ये देख करके मत सोचिए कि ये दोनों के दोनों एंगल तो इक्वल है, तो ये कौन से Angles होंगे, कोई Angles नहीं है ये वाले, है ना, समझ में आ रहा है आपको। तो ये जो एंगल है इसे हम एंगल 1 देंगे नाम, एंगल 1 प्लस 75 डिग्री, इसे नाम दिया हो गया है N, because N is a line. तो फिर इन दोनों का सम 180 डिग्री होगा। एंगल 1 is equal to 180 minus 75, 105 degree, ठीक है। 80 में से 75 जाएगा तो 5 बचा और 100 का 100 आ गया। आप कॉलम वे से माइनस करके देख सकते हैं, ठीक है। तो 105 डिग्री आया एंगल 1। अब ये देखिए कि एक ये एंगल और एक ये, एक ये एंगल, दोनों क्या होंगे, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल, है ना। तो अब ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल, ये भी तो ऑल्टरनेट इंटीरियर Angles ही है। एंगल 1 is not equal to 75 degree because alternate interior angles are not equal.
So L is not parallel to M. ठीक है, ये देख लीजिए अच्छे से, सिक्स्थ का फर्स्ट पार्ट है और ये सिक्स्थ का सेकंड पार्ट। अब नेक्स्ट पेज पे थर्ड पार्ट इसका करते हैं और आपको क्या करना है, हैप्पी हो जाना है। ओके, और अगर कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन बटन दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। लाइक कीजिए, इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा और ये आपके लिए ही बेनिफिशियल है। शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सके। ओके, चलिए अब थर्ड पार्ट है वो करते हैं। पहले डायग्राम प्लॉट करना होगा हमें। हो सकता है कि ये पैरेलल हो, बाजी मार जाए ये अकेला जो पैरेलल है क्वेश्चन के हिसाब से। 57 डिग्री है ये, ये 123 डिग्री है। देख करके लगेगा ओहो ये तो कोई रिलेशन ही नहीं बन रही, इक्वल आना चाहिए। <laughs> नहीं, अभी देखेंगे। एल और एम इनको काटने वाली एन लाइन है जो दो पॉइंटों पे काट रही है, ट्रांसवर्सल, इसीलिए ये ट्रांसवर्सल कहलाती है। दो पॉइंटों पे काट रही है दो अलग लाइनों को। इसे हम अपनी तरफ से नाम लेते हैं एंगल 1, ठीक है, because L is a line, और लाइन के ऊपर किसी पॉइंट पर बना जो एंगलों का सम एक ही साइड में वो 180 डिग्री होता है, तो इन दोनों का सम 180 डिग्री होगा। क्यों? लीनियर पेयर से। ठीक है, मैंने यहाँ लिखा है लीनियर पेयर प्रॉपर्टी, यहाँ लिखा नहीं है, यहाँ लिख लीजिएगा लीनियर पेयर। रीजन जरूर लिखना होगा कि ये दोनों का सम 180 डिग्री होगा। तो यहाँ पर भी यही चीज़ लिखेंगे कि एंगल 1 प्लस 57 डिग्री is equal to 180, क्यों? लीनियर पेयर। तो एंगल 1 की वैल्यू हुई 180 माइनस 57, ये बोरो करेगा 10, ये 7 हो गया, 10 माइनस 7 3, 7 माइनस 5 2 1, 123 डिग्री।
123 डिग्री। हाँ, लग रहा है कि पास पास कुछ आ गया, इसके जैसा लग रहा है, है ना। <laughs> तो एंगल 1 की वैल्यू आई 123 डिग्री। और ये दोनों ANGLES कौन सी है, अब आप बताओ जल्दी से, ये दोनों ANGLES कौन सी है? क्या कॉरस्पॉन्डिंग, क्या को इंटीरियर ANGLES, क्या एडजेसेंट ANGLES, क्या कौन से ANGLES है ये बताओ। हाँ जी, ऑल्टरनेट इंटीरियर ANGLES। अगर ये सोच रहे हैं तो आप बिल्कुल ठीक है। तो एंगल 1 की वैल्यू हुई 123 degree because angle 1, but these are, यहाँ पर यही रूप आ गया ना, एंगल 1 123 degree, but these are alternate interior angles. So इसकी वजह से क्या होगा, जो ऑल्टरनेट इंटीरियर ANGLES है उसके अंदर कॉमन एंगल जो साइड है, देखिए 123 डिग्री की दो साइडें कौन कौन सी है, दो आर्म जिससे कि ये एंगल बना है, एक तो आर्म ये वाली है और एक आर्म ये वाली है। और एंगल 1 के लिए दो आर्म कौन कौन सी है जिसकी हेल्प से एंगल 1 बना है, एक तो आर्म ये वाली है और एक आर्म ये वाली है। दोनों में कॉमन तो ये वाली आर्म होगी एंगल 1 और 123 की। इनको छोड़ करके जो नेक्स्ट है वो अनकॉमन आर्म है, वो क्या होगी, पैरेलल होगी। तो ये वाली और ये वाली, इन दोनों इस, इसको छोड़ करके बची ये वाली, ये, ये वाली, ये, ठीक है। तो ये पैरेलल होगी। So L parallel to M, तो इसके केस में ये पैरेलल है, बाकी दोनों पहले वाले केसों में पैरेलल नहीं है। लग रहा था कि भाई ये 75 है, ये 75 है, या फिर ऐसा देखने पर कि ये तो को इंटीरियर ANGLES, ANGLES में on the same side of the transversal है, कुछ ऐसा लग रहा था कि ये दोनों पैरेलल होगी, लेकिन इन दोनों केसों में ये पैरेलल नहीं है। इस केस में है, अरे अरे रुको रुको रुको, अभी एक और है, अभी रह जाता वीडियो में, ये पार्ट और है, इसको भी करके देखते हैं कि ये क्या कहते हैं। क्लियर हुआ ये सॉल्यूशन सिक्स्थ का फोर्थ पार्ट। फिगर बना लेते हैं ये वाली। वो मोबाइल का डिस्प्ले भी बंद हो गया था, एक टाइम के बाद बंद हो जाता है, वो तो मैंने सोचा कि चलो ऑन कर लेता हूँ, ऑन ना करता तो ये वीडियो मेरा जाता और मेरा जो टाइम वेस्ट होता, इसे जोड़ना पड़ता दो वीडियो बना करके, है ना। तो ये जो होता है अच्छे के लिए होता है। <laughs> ओके, तो ये 72 डिग्री है, ये 98 डिग्री है। तो अब देखते हैं कि क्या कैसे होना चाहिए।
हम ये वाला एंगल निकाल लेते हैं तो ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करेंगे। ये वाला एंगल निकाल लेते हैं तो वर्टिकल अपोजिट एंगल की प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करके angle made on the same side of the transpose कर सकते हैं, किसी भी एक तरीके को कर सकते हैं। ये वाला एंगल अगर हम निकालते हैं तो फिर ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर आना चाहिए, वो कोरस्पॉन्डिंग एंगल की प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, तो आप कैसे भी कीजिए, यही कर लेते हैं। इसे मैंने एंगल वन नाम दिया, because N is a line, नहीं इस, इसका इस्तेमाल करेंगे हम, तो एन की बजाय एम कर देते हैं। एम इज अ लाइन, ये एक लाइन है तो ये दोनों का सम 180 डिग्री होगा। Angle 1 plus 72 is equal to 180 degree. क्यों? लीनियर पेयर। ठीक है, तो एंगल 1 की वैल्यू क्या आएगी, क्योंकि एक सेमी सर्कल बना रहा है ना, इस तरीके से कोई भी लाइन हो तो जो ये एंगल होता है, ये एंगल होता है, इन दोनों का सम 180 डिग्री होता है। वही चीज़ यहाँ पर है, ये लाइन और ये उन दोनों का सम 180 डिग्री। तो ट्रांसपोजिंग करेंगे, 72 प्लस है इधर, उधर जाके माइनस होगा। 80 में से 72 गया 8 और 100 बच गया 108 डिग्री। कॉलम वैसे माइनस करके देख लीजिए, वैसे डायरेक्ट भी आपको काफ़ी अच्छे से आना चाहिए, नहीं थोड़ा बहुत तो इतना तो होना ही चाहिए। एंगल 1 की वैल्यू आई 108 डिग्री और ये 98 डिग्री है। Because angle 1 is equal to 108 is not equal to 98, because corresponding angle 1 और एंगल 98 कोरस्पॉन्डिंग Angles है ना, because corresponding angles are not equal, ये वाले कोरस्पॉन्डिंग Angles इक्वल नहीं है, so L is not parallel to, ऐसे लिखेंगे, L is not parallel to M। ठीक है, तो इस तरीके से हमने कर लिया ये। होप सो अच्छे से समझ में आया होगा। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और don't forget to like, subscribe, share, comment. Bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में चैप्टर नंबर 6 के साथ, या कोई और चैप्टर जो होगा वो आपको पता लग जाएगा। बाय।